नवरात्रा चैत सुदी एकम से नवरात्रा शुरू हो जाता है। एक काठ के पाटा पर या दीवार पर घी और सिंदूर से देवी मांड, मांडते हैं और एक पाटा पर देवी जी की तस्वीर रख लेते हैं। पाटा पर गणेश जी, नौ ग्रह और षोडश मातृका बना देते हैं। पाटा पर आधी दूर में लाल, आधी में सफ़ेद कपड़ा बिछाते हैं। एक सुपारी से मोली से लपेट कर गणेश जी बनाकर थोड़ा सा चावल उसके ऊपर रख देते हैं। सफ़ेद कपड़ा पर चावल से नौ कुड्डी बना करके नौ ग्रह और लाल कपड़ा पर गेहूँ से सोलह कुड्डी बना करके षोडश मातृका बनाते हैं। पाटा के बगल में माटी में झुआरा के लिए गेहूँ डालकर उसके ऊपर कलश स्थापित करते हैं। कलश में गंगा जल डालकर पाँच आम का पत्ता लगाकर एक सराई में चावल डालकर कलश पे रख देते हैं और एक छोटा डाब में मोली से लपेट कर सराई पे रख देते हैं। एक माटी के गमला में झुआरा उगाते हैं। इन सबा, इन सबों की नौ दिन तक पूजा होती है। जल, मोली, रोली, चावल, फूल, अबीर, गुलाल, सिंदूर, धूप, दीपक, कपूर, लाल फूल की माला, प्रसाद, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, फल, दक्षिणा, ध्वजा और वस्त्र चढ़ाते हैं और लड्डू या पेड़ा से जोत ले लेते हैं, आरती करते हैं। पंडित से नौ दिन तक दुर्गा जी का पाठ भी करवाते हैं। नौ दिन तक ब्राह्मण की कुंवारी कन्या को भी जिमाया जाता है। नवरात्रा करके जिस दिन तक एक ही समय खाना खाते हैं। आठवें के दिन देवी जी की कढ़ाई होती है। किसी किसी की यहाँ नौमी की भी कढ़ाई होती है। उस दिन सीरा, पूड़ी, चना का साग, रायता बनाकर देवी जी को भोग लगाया जाता है और जोत सीरा से लेते हैं। नौ कुंवारी कन्याओं को जिमाया जाता है। टीका काट कर दक्षिणा देते हैं। जो कन्या नौ दिन तक रोजीना जीमती है, उसको नौ दिन की दक्षिणा और कपड़ा भी देते हैं। नवरात्रा में काली जी या देवी जी के मंदिर में जाकर पूजा करते हैं और पूजा की जो भी सामग्री ऊपर बताई हुई है, वो सब और चूड़ी और नारियल भी चढ़ाते हैं। प्लीज़ मेरा जानकारी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।